Hello everyone, welcome to GS Tank. GS Tank में आपका बहुत बहुत स्वागत है, जहां पे हम डिस्कस कर रहे हैं इंटायर इंडियन Polity, यानी कि संपूर्ण भारतीय राज्य व्यवस्था पे। और कल हमने यानी कि पिछले वीडियो में हमने कवर किया था पार्ट 11 को, ठीक है, जो भारतीय संविधान का पार्ट 11 यानी कि सेंटर स्टेट रिलेशन था, वो हमारा कंप्लीट हो गया था। तो अगर आपने उस वीडियो को अभी तक नहीं देखा है तो आप जाकर उस वीडियो को देख सकते हैं, प्लेलिस्ट क्रिएट किया हुआ है, ठीक है। और अगर आप इस चैनल पे नए हैं तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक और शेयर भी कर दीजिए, ताकि आपका कंसेप्ट जो है Polity का वो अच्छी तरीके से क्लियर हो जाए। और यदि आपने कोई भी वीडियो पहले का मिस कर गए हैं तो आप उसको जाकर देख सकते हैं, प्रॉपर प्लेलिस्ट क्रिएट किया हुआ है, ठीक है। तो आज हम बात करने वाले हैं उसके आगे यानी कि पार्ट 12 को लेके, ठीक है, जो कि है हमारा finance property contract and suits, ठीक है, जिसके तहत अलग-अलग डिफरेंट टॉपिक्स आते हैं, ठीक है। तो आज हम उसको देखने वाले हैं, ठीक है। तो आइए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। Finance property contract and suits, अगर इसके हिंदी की बात करें तो वित्त, संपत्ति, अनुबंध और सूट को सूट ही कहते हैं, ठीक है। ये इसका हिंदी हो गया। अगर ये बात करें कि कौन से भाग में है तो ये है पार्ट 12 में, यानी कि संविधान के भाग 12 में है। और आर्टिकल का बात करें तो 264 से लेके 300 ए तक, ठीक है, पार्ट 12 में है। और यही बात करते हैं इसके आर्टिकल का तो 264 से लेके 300 ए तक है, ठीक है, पार्ट 12। अब हम बात करेंगे कि इसमें कौन-कौन से टॉपिक हमें पढ़ने हैं। ये तो पूरा आपका पार्ट है, लेकिन हम देखते हैं इसमें कौन-कौन से वेरी इंपॉर्टेंट टॉपिक जहां से क्वेश्चन बनता ही बनता है और पूछा भी जाता है, वो कौन-कौन से टॉपिक है। तो इसका जो पहला टॉपिक है वो है consolidated fund. Consolidated fund Hindi में बोले तो संचित निधि, ठीक है। दूसरा रहेगा हमारा contingency fund, यानी कि आकस्मिक निधि, आकस्मिक निधि। तीसरा हम इसमें पढ़ेंगे gst, ये तो पता ही होगा, गुड्स एंड सर्विसेज टैक्स। लेकिन gst जो प्रॉपर gst है वो इकोनॉमिक्स का पार्ट है, तो हम इसमें बस यही देखेंगे कि gst होता क्या है बेसिक, और वो कहां से लिया गया है और कौन से आर्टिकल में है। हम लोग बस इतना ही पढ़ेंगे क्योंकि डिटेल्स पढ़ना है इसका इकोनॉमिक्स में, ठीक है। इसके बाद हमें पढ़ना है finance commission.
finance commission यानी कि वित्त आयोग, ठीक है। और इसके बाद पढ़ना है राइट टू Property के बारे में, संपत्ति का अधिकार। राइट टू Property बोले तो संपत्ति का अधिकार। तो मेन इस पूरे पार्ट में यही पांच टॉपिक पढ़ना है, consolidated fund, contingency fund, GST, finance commission और राइट टू Property, ठीक है, जो 300 ए में आता है ये, ठीक है। तो ये हम लोग पढ़ने वाले हैं, ठीक है। तो I hope कि ये क्या क्या पढ़ना वो क्लियर हो गया हो। तो हम आते हैं इसके पहले टॉपिक पे, ठीक है। तो पहला टॉपिक है हमारा वो है संचित निधि, बोले तो consolidated fund, जो कि आता है आपका आर्टिकल 266 के तहत, 266 आर्टिकल में ये बताया गया है। और यही संचित निधि की बात करें तो इसका इंग्लिश हो जाएगा consolidated fund, consolidated fund, ठीक है, जिसका चर्चा कहाँ है, आर्टिकल 266 में, ठीक है। क्लियर है पॉइंट। अब इसको आप समझिए एकदम आसान भाषा में, ठीक है। मतलब वैसे तो अगर हम Polity में बात करें तो ये थोड़ा सा टफ हो जाएगा, लेकिन आपको एकदम देसी भाषा और आसान भाषा में समझा देंगे संचित निधि को भी और आकस्मिक निधि को भी, ठीक है। तो जैसे आपके पास पर्स है, ठीक है, आप कहीं मार्केट जाते हैं, आपके पास पर्स है और आप उस पर्स में कुछ पैसा लेकर चलते हैं कि हाँ इतना का शॉपिंग करना है, इतना ये खरीदना है, आपका एक कोई फिक्स बजट है जितना पैसा आप लेकर मार्केट में जा रहे हैं, ठीक है। तो आप जो पैसा खर्च करेंगे वो उसी पर्स के पैसे से खर्च करेंगे, ठीक है। तो वो जो पर्स में आपका पैसा डाला हुआ है वो आपका consolidated fund है, वो आपका संचित निधि है। आप जो पैसे का यूज करेंगे आप वो उसी पर्स से यूज करेंगे, ठीक है। ठीक उसी तरह भारत सरकार के कॉन्टेक्स्ट में क्या है कि भारत सरकार के पास संचित निधि होती है, मतलब जो भी खर्च होता है भारत सरकार का, ठीक है, वो चाहे कर्मचारियों को देना है या अधिकारियों को देना है, कोई एक्स्ट्रा खर्चा है, तो वो सारा खर्च जो है सो सरकार के संचित निधि से ही किया जाता है, ठीक है। तो आइए इसके बारे में और थोड़ा सा देखते हैं। तो इसका कहने का मतलब है कि संचित निधि से धन निकालने के लिए संसद को विनियोग विधेयक पारित कराना होता है, ठीक है। और अगर सरकार को संचित निधि से खर्च करना है पैसा, तो उसके लिए विनियोग विधेयक को संसद के द्वारा पारित कराया जाता है। और विनियोग विधेयक क्या है, ये हमने ऑलरेडी आर्टिकल 114, ठीक है, जिसको इंग्लिश में बोलते हैं अप्रोक्सीमेशन बिल, अप्रोक्सीमेशन।
बिल, ये ऑलरेडी हम डिस्कस कर दिए हैं, जहां पे अगर पैसा निकालना है तो इसको पास कराना जरूरी ही जरूरी है। और हमने उस समय यह भी बताया था कि कोई काम अटकता है, जैसे मान लीजिए कि भारत सरकार का कोई काम है, रोड का काम है, चाहे किसी भी रिलेटेड कोई काम है, अगर अटकता है तो ये इसी कारण अटकता है क्योंकि विनियोग विधेयक पारित नहीं हो पाता है। ठीक है, आपको और ज्यादा क्लैरिटी इन डेप्थ जानना है तो आप उस वीडियो को देख लीजिए जाकर, जहां पे मैंने पढ़ाया है आपको, प्लेलिस्ट में आपको मिल जाएगा। तो अभी हम आपको बस इतना ओवरव्यू बता देंगे कि इसके बिना पारित हुए पैसा नहीं निकाला जा सकता है। ठीक है, क्लियर है पॉइंट। ये किसमें था? आर्टिकल 114 में था, विनियोग विधेयक। अगला है, केंद्र सरकार के सभी अधिकारियों कर्मचारियों को वेतन संचित निधि से ही दिया जाता है। अभी थोड़ा देर पहले मैंने आपको बताया कि जो भी भारत सरकार का खर्चा है, वो चाहे सैलरी किसी को देना है, केंद्र सरकार की बात हो रही है, मतलब केंद्र में सैलरी किसी को देना है, वो चाहे ऑफिसर्स हो, एम्प्लॉय हो, तो संचित निधि से ही दिया जाएगा, consolidated fund से ही दिया जाएगा। ठीक है, क्लियर है पॉइंट ये। अगला पॉइंट कहता है कि महान्यायवादी को संचित निधि से वेतन नहीं दिया जाता है। अब आप सोच रहे होंगे कि महान्यायवादी भी तो केंद्र सरकार के तहत ही आता है, तो इसको क्यों नहीं दिया जाता है? तो आप जब आर्टिकल 76 मैंने आपको पढ़ाया था तो उस समय यह बताया था कि जो महान्यायवादी होते हैं यानी कि अटॉर्नी जनरल होते हैं, वो एक तरह के क्या है, एडवोकेट हैं। और आपको पता है कि एडवोकेट का कोई सैलरी नहीं होता है, एडवोकेट हो गया, डॉक्टर हो गया, सबका कोई सैलरी नहीं होता है, ये लोग का फीस होता है। ठीक है, यानी कि जो भी इन पे खर्च होता है वो भारत सरकार रीइंबर्स करती है। ठीक है, तो महान्यायवादी को वेतन नहीं दिया जाता है, उनको फीस मिलता है। और फीस कैसे मिलता है? रीइंबर्समेंट के तौर पे दिया जाता है। ठीक है, और हम ये आपको पूरा डिटेल्स में महान्यायवादी टॉपिक में ये बात पढ़ा चुके हैं। महान्यायवादी करने का मतलब है अटॉर्नी जनरल, अटॉर्नी जनरल। और ये किस आर्टिकल में आता है? ये आता है आर्टिकल 76 में ऑफ इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन। ठीक है, क्लियर है इतना पॉइंट? तो ये हो गया आपका 266, जिसमें सिंपली ये समझिए कि जो आपके पास पर्स है उसमें पैसा है, वो आपका consolidated fund है, वहीं से आप पैसे को खर्च करेंगे। ठीक है, अब अगला है आकस्मिक निधि। ठीक है, जिसको बोला जाता है इंग्लिश में contingency fund, contingency fund. ये तो हो गया आपका संविधान के भाषा में ये contingency fund है, लेकिन इसको देसी और आसान भाषा में आप बोल सकते हैं इमरजेंसी फंड, इमरजेंसी fund, यानी कि आपातकाल के लिए जो पैसा आप बचा के रखे हुए हैं वो होता है ये, ठीक है। तो आप फिर इसको पर्स के कॉन्टेक्स्ट में ही समझते हैं। तो इसमें क्या था कि बस पर्स में जो आपका पैसा है वो आपका consolidated fund है, लेकिन आकस्मिक निधि में क्या होता है कि जैसे आपके पास तो पैसा है, पर्स में आप पैसा रख लिए, ठीक है, लेकिन कुछ ऐसा आपके पास इमरजेंसी आ गया कि वो पैसा आपका खत्म हो गया पर्स का, तो आप जो है सो कुछ इमरजेंसी के लिए एक अलग पैसा रखेंगे। हो सकता है कि पर्स कहीं छोटा पॉकेट में रख लें, कहीं अलग कहीं एक पर्स में रख लें, एक एक्स्ट्रा पर्स के लिए, ठीक है। तो वो जो पैसा आप रखेंगे वो उसको क्या बोलते हैं, उसको बोलते हैं आकस्मिक निधि, यानी कि वो आपका जो है वो contingency fund में आएगा। ठीक उसी तरह भारत सरकार के कॉन्टेक्स्ट में जो पैसा भारत सरकार जो है सो नेशनल कैलामिटी के लिए खर्चा करेगी, यानी कि राष्ट्रीय आपदा के लिए खर्चा करेगी, वो उसको क्या बोलेंगे, उसको बोलेंगे आकस्मिक निधि भारत सरकार के कॉन्टेक्स्ट में, ठीक है। क्लियर है पॉइंट? तो ये हो गया आपका contingency fund. अगला पॉइंट इसका कहता है कि आकस्मिक निधि से धन राष्ट्रपति निकाल सकते हैं, यानी कि अगर contingency fund से पैसा निकालना है तो ये राष्ट्रपति का काम है निकालने का, ठीक है। पैसा जो है वो राष्ट्रपति निकालेंगे, ठीक है, ये बात कही गई है इसमें। और अगला है अमाउंट। अमाउंट करने का मतलब है कि contingency fund में भारत सरकार का कितना पैसा रहता है। तो पहले की बात करें, यानी कि 2019 से पहले इसका था 500 करोड़ था, ठीक है। लेकिन आपको पता है कि इसका यूज यानी कि contingency fund का यूज होता है नेशनल कैलामिटी के लिए, राष्ट्रीय आपदा। तो 2020 में जो कोरोना था वो क्या था, राष्ट्रीय आपदा ही था एक तरह का, ठीक है। तो उस, उस समय क्या हुआ था कि ये जो 500 करोड़ का जो अमाउंट है contingency fund का, इसको बढ़ा के कर दिया गया है 30,000 करोड़ का, 30,000 करोड़, माने कि 500 करोड़ से सीधे 30,000 करोड़ कर दिया गया है करेंटली, ठीक है। तो क्लियर है पॉइंट ये पूरा? उम्मीद करते हैं कि आपका ये दोनों कंटीजेंसी और कंसोलिडेटेड क्लियर हो गया होगा, ठीक है। इसको आप नोट डाउन या स्क्रीनशॉट ले लीजिए, फिर इसके आगे gst पे आते हैं। अगला जो टॉपिक है, ठीक है, वो है gst. gst बोले तो गुड्स एंड सर्विसेज टैक्स, ये तो आप जानते ही होंगे, ठीक है। लेकिन ये जो है सो आता है आर्टिकल 279A, ठीक है। जो ये लाई करता है संविधान के, वो करता है आर्टिकल 279A। अब आप लग रहा हो कि यहाँ पे ए लगा हुआ है, तो ए लगा हुआ है, ऐसा क्या मतलब है कि कोई सब पार्ट है ये, तो इसके लिए कोई संशोधन किया गया होगा, है ना। तो जो संशोधन किया गया था जिसके थ्रू ये ऐड किया गया है वो है एक सौ एक, एक सौ एकवां, यानी कि वन 101 कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट 2017, ठीक है। इसको जो ऐड किया गया है वो 101वां संविधान संशोधन अधिनियम 2017 के तहत ऐड किया गया था। और अगर एग्जैक्ट डेट जानना है तो 1 जुलाई 2017, ठीक है, एग्जैक्ट डेट है 1 जुलाई 2017। अब इसके बारे में कुछ और इंपॉर्टेंट चीज जान जाइए। जो इंडिया में gst चलता है, इंडिया में जो gst का सिस्टम है वो है dual model of GST, dual model of GST. अब डुअल कहने का क्या मतलब है? डुअल कहने का मतलब है कि सीजीएसटी और एसजीएसटी, यानी कि सेंटर और स्टेट जो gst है वो इंडिया में इंप्लीमेंटेड है। और यदि पूछे कि ये किस देश से लिया गया है, ये किस देश से लिया गया है, तो ये लिया गया है कनाडा से। जो इंडिया में gst का मॉडल है वो कहां से लिया गया है? वो कनाडा से लिया गया है, ठीक है, क्लियर है पॉइंट। तो ये कुछ बातें हो गई किसके रिलेटेड, gst के रिलेटेड। अब इसका जो डिटेल्स है कि ये किस टाइप का टैक्स है, इसमें क्या-क्या होता है, ये सब चीजें हैं आपका इकोनॉमिक्स का, तो वो हम यहां डिस्कस नहीं करेंगे, ठीक है। तो ये हो गया आपका gst. अगला जो पढ़ेंगे वो है finance commission, ठीक है, जिसका हिंदी की बात करें तो वो होता है वित्त आयोग, वित्त आयोग। और बात करें कि ये किस आर्टिकल में आता है तो ये आता है आर्टिकल 280 में। आर्टिकल 280 जो है वो finance commission से रिलेटेड है, ठीक है। अब यहां देखते हैं कि इसका काम क्या है finance commission का। तो जो वित्त आयोग है वो केंद्र तथा राज्य में कर और आय का बंटवारा करता है, यानी कि जो काम है finance commission का वो है केंद्र और राज्य में टैक्स और रेवेन्यू उसका डिस्ट्रीब्यूशन करना, ठीक है, क्लियर है पॉइंट। अब देखते हैं कि इसका स्थापना कब हुआ था। इसका स्थापना हुआ था 22 नवंबर 1951 को। इसका जो स्थापना किया गया था वो किया गया था 22 नवंबर 1951 को, ठीक है। और ये जो है यानी कि जो finance commission है वो 5 मेंबर बॉडी है, यानी कि 5 सदस्यीय निकाय है ये, ठीक है, जिसकी नियुक्ति कौन करता है? राष्ट्रपति करते हैं। नियुक्ति कौन करेगा? राष्ट्रपति, ठीक है। तो अब देखते हैं कि 5 का डिस्ट्रीब्यूशन कैसे है। तो 5 का डिस्ट्रीब्यूशन है जिसमें कि एक अध्यक्ष होगा और 4 अन्य सदस्य होंगे। एक अध्यक्ष होगा और 4 अन्य सदस्य होंगे। और हम आपको बता दें कि इसका जो अध्यक्ष होता है वो अर्थशास्त्र का बहुत ज्यादा ज्ञानी होता है, बहुत बड़ा ज्ञानी होता है वो इकोनॉमिक्स का, यानी कि आप बोल सकते हैं कि वो एक तरह से इकोनॉमिस्ट होता है वो, ठीक है। और अगर करंट में बात करें कि अभी कौन है इसके चेयरमैन, तो ये है नंद किशोर सिंह, हिंदी में ही लिख देते हैं, इनके सिंह इसको शॉर्ट में बोलते हैं, ठीक है, और हिंदी में नंद किशोर सिंह।
जो कि पंद्रहवें वित्त आयोग के अध्यक्ष हैं, ठीक है, और चार इसके अन्य सदस्य होते हैं इसमें, ठीक है। और बात करते हैं इसके कार्यकाल का, तो ये कितना होता है? ये होता है पांच वर्षों का कार्यकाल। जो टेन्योर होता है finance commission का वो कितना होता है? पांच साल का होता है, यानी कि हर पांच साल पे इसका गठन किया जाता है। गठन कौन करेंगे? राष्ट्रपति करेंगे, ठीक है। अगला पॉइंट है, एक नोट टाइप का है कि अगर बीच में कोई छोड़ता है, कोई छोड़ता है मतलब कोई सदस्य छोड़ता है, यानी कि ये चार सदस्य है, इसमें से कोई एक रिजाइन कर दिया, चला गया, छोड़ दिया, तो क्या होगा? तो नया सदस्य का कार्यकाल बाकी बचा समय रहेगा, शुरुआत से पांच साल नहीं होगा। यानी कि मान लीजिए कि कोई साढ़े तीन साल में छोड़ दिया, कोई मेंबर साढ़े तीन साल में छोड़ दिया, तो नया जो नियुक्ति होगा, यानी कि नया जो मेंबर आएगा उसका टेन्योर डेढ़ साल का ही रहेगा। फॉर एग्जाम्पल ये था साढ़े तीन साल का, तो अगर साढ़े तीन साल में कोई रिजाइन करता है, छोड़ के जाता है, तो उसका जो कार्यकाल होगा नया जो आएगा उसका डेढ़ साल होगा, न कि शुरुआत से पांच साल होगा। पॉइंट क्लियर है? अगला पॉइंट कहता है कि जो वित्त आयोग है वो अपना रिपोर्ट, यानी कि वित्त आयोग finance commission जो है तो वो तो रिपोर्ट बनाएगा ही, ठीक है, तो रिपोर्ट जो है वो किसको देगा? वो राष्ट्रपति को देता है। finance commission अपना रिपोर्ट देगा राष्ट्रपति को, और राष्ट्रपति उसको कहां रखेंगे? उसको रखेंगे संसद में, यानी कि राष्ट्रपति उस रिपोर्ट को पार्लियामेंट में रखेंगे, ठीक है, क्लियर पॉइंट। अगला है कि अब तक पंद्रह वित्त आयोग का गठन किया जा चुका है, यानी कि अभी तक टिल डेट पंद्रह finance commission का गठन किया जा चुका है, और पंद्रहवा कौन है अभी करंट? एन के सिंह है, जो कि पद ग्रहण कब किए थे? 2020 में किए थे, और टिल डेट आप यहाँ पे लिख सकते हैं। और यही अगर बात करते हैं पहले अध्यक्ष का, जो वित्त आयोग जब स्थापित हुआ था उस समय जो पहला अध्यक्ष थे वो थे केसी नियोगी। यहां पे लिख देते हैं फर्स्ट चेयरमैन के सी नियोगी, और इनका कार्यकाल कब से था? उन्नीस सौ बावन से लेके उन्नीस सौ सत्तावन तक। ये केसी नियोगी का कार्यकाल था, टेन्योर था, ठीक है। ये थे फर्स्ट चेयरमैन। क्लियर है? इतना पॉइंट क्लियर है? अब बात करते हैं इसका सुझाव का। कहने का मतलब है कि जो finance commission है वो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया को सुझाव देता है, ठीक है, किसी किसी चीजों पे, यानी कि टैक्स के डिस्ट्रीब्यूशन पे हो गया, रेवेन्यू पे हो गया, सुझाव देता है। तो जो सुझाव देता है, ठीक है, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया को, वो उसका बेस क्या होता है? तो उसका बेस होता है डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ टैक्सेस, ठीक है। जो बेस होता है जिसपे सुझाव देता है finance commission government of India को, वो होता है डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ टैक्सेस। और इस पे जो है सो कोई बाउंडेशन नहीं है कि सरकार इसको माने ही माने। सरकार चाहे तो इसको मान सकता है, नहीं चाहे तो नहीं मान सकता है। नो बाउंडेशन एट ऑल, कोई बाउंडेशन यहाँ पे नहीं होता है, ठीक है।
यानी कि फोर्स नहीं कर सकता वित्त आयोग कि नहीं आप मेरा बात मानवे करिए, नहीं, सरकार का मन है, मन है तो मानेगा, नहीं मन है तो नहीं मानेगा। जस्ट लाइक that कि सुप्रीम कोर्ट जब राष्ट्रपति को सलाह देता है, राष्ट्रपति पे डिपेंड करता है कि वो मानेगा नहीं मानेगा। ठीक इसी तरह वित्त आयोग जो सलाह देता है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया को, वो सरकार पे डिपेंड करता है कि वो मानेगा या नहीं मानेगा। ठीक है, तो इतना पॉइंट क्लियर है आपका वित्त आयोग का। तो आप इसको नोट डाउन या स्क्रीनशॉट इसको ले लीजिए, फिर इसके आगे देखते हैं। तो अब इसमें जो एक टॉपिक और बचा वो है आपका जो मोस्ट इंपॉर्टेंट है, राइट टू Property, है ना। जो राइट टू Property है वो इसमें बच गया है। वैसे इसमें बहुत सारा आर्टिकल्स भी है, लेकिन वो उस आर्टिकल्स को कवर नहीं करेंगे क्योंकि उसका कुछ मतलब बनता नहीं है। जो भी मोस्ट इंपॉर्टेंट है उसी को हम कवर करेंगे। अब अब हम सारा आर्टिकल्स पढ़ाने बैठ जाए दो सौ चौसठ, पैंसठ, छियासठ, सड़सठ, तो उसका कोई फायदा नहीं है, आपको ही पढ़ने में परेशानी होगा, फालतू का पढ़ेंगे, उसमें कुछ मतलब उतना है नहीं। ठीक है, तो आइए इसके बाद लास्ट जो है वो देखते हैं right to property. Right to property, right to property जो है वो किसमें आता है? आर्टिकल 300A में आता है, और पार्ट 12 तो हमारा चल ही रहा है। ठीक है, राइट टू Property का हिंदी क्या हो जाएगा? संपत्ति का अधिकार। राइट टू Property का हिंदी क्या हो जाएगा? संपत्ति का अधिकार। आता है किसमें? आर्टिकल 300 ए में और पार्ट 12 में है। ठीक है, अब अगर आपको याद होगा तो राइट टू Property जो है वो पहले किसमें था? पहले आर्टिकल 31 में था, था ना। और 31 में जब था उस समय ये क्या था? उस समय ये था फंडामेंटल राइट, यानी बोले तो उस समय ये क्या था? मौलिक अधिकार। ठीक है, लेकिन इसको जो मौलिक अधिकार से संपत्ति का अधिकार बनाया गया, ये कब और कैसे बनाया गया? तो ये बना गया था चौवालीसवां संविधान संशोधन अधिनियम 1978 के तहत। शॉर्ट में बोले तो forty fourth constitutional amendment act 1978।
ठीक है, जो फंडामेंटल राइट्स यानी कि आर्टिकल 31 से इसको जो मूव करके ले गया गया आर्टिकल 300 ए में, यानी कि मौलिक अधिकार से इसको जो संपत्ति का अधिकार बनाया गया वो बनाया गया था 44वां संविधान संशोधन अधिनियम 1978 के तहत। उसके बाद ये क्या हो गया, उसके बाद ये लीगल राइट हो गया। पहले क्या था, फंडामेंटल राइट था, उसके बाद क्या हो गया, ये लीगल राइट, यानी बोले तो कानूनी अधिकार ये बन गया। ठीक है, क्लियर है पॉइंट, यानी कि अभी जो है ये क्या है, ये कानूनी अधिकार है। ठीक है, तो इस तरह से हमारा जो पूरा पार्ट 12 है finance property contracts and suit, ये हमारा कंप्लीट हो गया, जिसमें हमने पूरे मोस्ट इंपॉर्टेंट जो पॉइंट्स थे यानी कि contingency fund, consolidated fund, GST, right to property, finance commission, ये जो है पूरे उसको हम पूरा अच्छे से कवर कर दिए हैं। ठीक है, तो अगर आप इसको वीडियो में कोई भी डाउट है, इस वीडियो से रिलेटेड अगर कोई भी डाउट है तो आपको कमेंट सेक्शन में इसको बता देना है। कुछ भी अगर आपको ऐसा लग रहा है कि समझ में नहीं आया, चाहे कुछ भी, वैसे हम अपने तरीके से सब कुछ आपको समझा दिए हैं, ऐसा उम्मीद करके हम पढ़ाए हैं कि आपको कोई प्रॉब्लम नहीं हो इस टॉपिक में। ठीक है, मतलब कहीं से भी आप क्वेश्चन उठाए तो आपका बन जाएगा। ठीक है, तो आज हम वीडियो को यहीं तक रखेंगे। ठीक है, फिर कल हम मिलेंगे और कल जो है सो हमारा पार्ट 13 रहेगा। ठीक है, तो पार्ट 13 कल हम पढ़ेंगे, 12 तो हमारा कंप्लीट हो गया, तो कल पढ़ेंगे पार्ट 13 और इसको भी कोशिश करेंगे कल ही कंप्लीट कर देने का। ठीक है, तो आपको ये आज का वीडियो कैसा लगा ये कमेंट में जरूर बताइए, कोई प्रॉब्लम है फिर भी आप कमेंट में जरूर बताइए। तो फिलहाल इस वीडियो में इतना ही, देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। और अगर आप इसने आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक भी कर दीजिए, शेयर भी कर दीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि कोई भी अपडेट जो है सो आपको सबसे पहले मिले। ठीक है, फिर मिलते हैं कल नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए thank you so much, bye bye, good bye, take care.